अब देखिएगा कि हम अपने 22 नंबर के क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। देखिएगा कि क्या, पहले तो इसमें देखिएगा कि थोड़ा सा ये अलग क्वेश्चन होने वाला अपना, कि इसमें क्या करेंगे, इसका प्रोसीजर ये है कि पाई बाई टू को क्या करेंगे, पहले हम वाई वाई मानेंगे, ठीक है। वाई मानते देखिएगा कि वाई की अपने पास देखिए जहाँ पे भी एक्स था उसकी वैल्यू क्या आई कि वाई प्लस का पाई बाई टू आई। अब यहाँ से ये आई। अब देखिएगा कि जैसे हमारे पास y कहाँ पे टेंड करेगा, x की वैल्यू देखिए पाई बाई टू पे टेंड करेगी ना, तो y अपना जीरो पे टेंड करेगा भाई, ठीक है। कैसे आ रहा है इसको थोड़ा सा आप समझने के लिए लिख सकते हो, क्या लिख सकते हो कि y है वो इक्वल टू कितना है, x माइनस का पाई बाई टू है। तो यहाँ पे देखिएगा कि x कहाँ पे टेंड कर रहा है, पाई बाई टू पे, तो देखिएगा कि y भी कितना आएगा, pi by two minus pi by two, तो इक्वल टू ज़ीरो, यानी इक्वल टू ज़ीरो तो नहीं बोलेंगे, टेंडिंग टू ज़ीरो बोलेंगे, ठीक है। ये तो ये अब लिमिट देखिएगा चेंज हो गई है अपनी कि y टेंडिंग टू ज़ीरो, और यहाँ पे देखिएगा कि टेन एक्स की, देखिए x की जगह में क्या लिखना है अपना, x की जगह लिखना है पाई बाई टू माइनस का y, ठीक है। ये अपने को लिखना है कि पाई बाई टू प्लस, हाँ ये देखिएगा अपने को x की जगह क्या लिखना था, प्लस लिखना है, देखिए पाई प्लस का पाई बाई टू, ठीक है। अब नीचे देखिएगा कि क्या है, नीचे अपने पास था उसको y पुट किया आपने, ठीक है, और कुछ भी तो नहीं किया, नीचे y तो पुट किया। अब देखिएगा कि लिमिट, अब यहाँ पे एक रिडक्शन फॉर्मूला यूज हो जाएगा, यदि आपकी ट्रिग्नोमेट्री अभी तक सो रही थी ना, अब जगेगी, देखिएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिएगा कि क्या आएगी, पाई प्लस का टू वाई और नीचे क्या आएगा वाई। अब देखिएगा कि ये कहाँ पे गया। अब रिडक्शन फॉर्मूला थोड़ा याद होगा तो अच्छी बात है, नहीं है तो मैं याद करा देता हूँ आपको। थर्ड क्वार्टर देखिए टेन है और हॉरिजॉन्टल लाइन है तो टेन तो नो चेंज होगा, और एंगल लिख दो जितना दिया हुआ है टू पाई, है ना। ये इक्वल देखिएगा कि क्या है अपने पास, इधर था टेन और पाई प्लस का टू वाई ये, ठीक है। अब यहाँ से देखिए पाई था, हॉरिजॉन्टल लाइन था तो नो चेंज था, और पाई यानी थर्ड क्वाड्रेंट में चले गए तो टेन पॉजिटिव आ गया भाई यहाँ पे, तो ये फॉर्मूला आ गया, ठीक है। अब तो अब क्या लिखेंगे हम, लिखेंगे टेन टू पाई अपॉन में वाई। अब यहाँ से देखेंगे टेन को क्या लिख सकते हैं, दुनिया वाले क्या लिखते हैं टेन को, भाई दुनिया वाले इसको लिखते क्या हैं, y टेंडिंग टू ज़ीरो, इसको दुनिया वाले लिखते हैं साइन टू वाई, जो भी जब जरूरत पड़ती है ना तब, और टू वाई। अब यहाँ से देखिएगा y मल्टीपल में है, एक बात आपको ध्यान आ रही कि यहाँ पे टू बन जाए नीचे तो अपना काम हो जाएगा भाई। यहाँ पे देखिए आप इसको क्या करा दो, यानी कि अपने घर से इसको टू दे दो, क्या दे दो, टू दे दो, y टेंडिंग, और अपने घर से हमने इसको दिया टू नीचे, और ये टू वाई बना, और ऊपर भी देखिएगा कि इसको घर से दे दिया टू, और नीचे देखिएगा कि क्या बना, कोस टू वाई, ये, ठीक है यहाँ पे।
अब देखिए आगे चलते हैं, आगे क्या है अपनी कहानी। आगे के लिए देखिएगा कि y, अब लिमिट लिमिट को अलग अलग सेपरेट करा दो, y टेंडिंग तो यहाँ पे आएगा कितना, साइन टू वाई अपॉन में देखिएगा कि टू वाई और यहाँ पे टू मल्टीप्लाई, नीचे देखिएगा कि limit y tending to zero और यहाँ पे आएगा कोस टू वाई। अब देखिएगा कि अलग अलग लिमिट होते हैं, इसकी वैल्यू वन है, इसकी वैल्यू यहाँ पे टू है ही है, यहाँ पे वन हो गया और यहाँ पे आंसर आ गया टू। तो ये तो आज का वीडियो देखिएगा कि अपना जो लेक्चर नंबर ये अपना टू था, अभी यहाँ तक इतना ही। अब जो नेक्स्ट वीडियो होगा उसमें जो अपने आगे के जो क्वेश्चन है वो सोल्व करेंगे। तो thank you so much watching this video.